नमस्ते एंड वेलकम फ्रेंड्स, मैं हूँ कोमल, एक बार फिर से आपके साथ में। आज के वीडियो में हम शेयर करने जा रहे हैं euphorbia milii plant की केयर। आप इसको कैसे उगा सकते हैं इसी वीडियो में जानेंगे। एंड इसके साथ में मैं आपको बता दूँ कि ये प्लांट लैटिन अमेरिका से संबंधित है। साथ ही 1820 में इसको इसका नाम मिला, लोगों की नज़रों में ये आया। देखने में वाकई में बहुत खूबसूरत सा दिखने वाला ये प्लांट बारहमासी प्लांट है, यानी कि साल भर ये आपके गार्डन में बना रहता है। एंड देखिए मैंने इसको जो पॉट है वो येलो कलर करा है और ये प्लांट येलो कलर के पॉट में बेहद ही खूबसूरत लगता है। अगर आपके घर में ये प्लांट है तो ऐसा ट्राई करके देखिएगा। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं कि इसकी मिट्टी हमें कैसी बनानी चाहिए। इस प्लांट को मिट्टी रेतीली पसंद है क्योंकि ये कैक्टस प्रजाति से ताल्लुक़ रखता है। काफ़ी बड़े बड़े से इसमें कांटे होते हैं जिनकी वजह से जो जानवर हैं वो इनसे दूर रहते हैं, इसको डैमेज नहीं करते हैं। चाहे वो गाय वगैरह हो या आप अगर अपने टेरेस पे रखते हैं तो मंकीज़ वगैरह इसको टच नहीं करेंगे। तो मिट्टी जब भी आप इसके तैयार करें उसमें काफ़ी सारी रेत मिलाइएगा। खा खाद के नाम पर ये प्लांट बहुत ही कम खाद के साथ में चल जाता है। तो देखिए मैंने इस प्लांट को एक साइड में लगा रखा है। साइड में लगाने का सबसे बड़ा बात यह है कि जब हम इसको पानी देते हैं, क्योंकि जब ये फैलता है तो पूरा गमला कवर कर लेता है, जैसे कि आपको प्लांट दिख रहा है। तो जब आप इस प्लांट को कभी भी लगाइए थोड़ा साइड में लगाइए, ताकि कभी आपको इस प्लांट की अगर खाद देनी पड़े तो इसके कांटों से आपके हाथ ना ख़राब हो जाएं, कांटे आपके हाथों में ना लग जाएं। इसके साथ ही ऐसा करने से आपको पानी देने के भी सुविधा रहती है। और साथ ही साथ अगर आप इसको ज़्यादा पानी दे देते हैं और ये प्लांट पूरा गमले में अगर फैला हुआ है तो आपको पता नहीं चलेगा और ये प्लांट धीरे धीरे से गलने लगेगा। क्योंकि मैंने बताया ये कैक्टस प्रजाति से है, जैसा कि आपको दिख रहा है कि इसमें कांटे बहुत ज़्यादा बड़े बड़े होते हैं, तो इसको कभी भी ओवर वाटरिंग नहीं करिएगा। मिट्टी में आप देख लीजिएगा कि सूखी मिट्टी है तो आप इसको पानी दे दीजिएगा। उसी तरीके से आप इसको पानी देने का टाइम बना लीजिएगा। बहुत से लोग इसको हफ्ते में दो बार पानी देते हैं, जहाँ पे ज़्यादा सर्दी होती है और जहाँ पे ज़्यादा गर्मियाँ होती हैं आप इसको रोज़ एक टाइम या एक दिन छोड़ के भी पानी देंगे तो आपका प्लांट अच्छा बना रहेगा। और ये मौसम चल रहा है इसमें फ्लावरिंग का, तो अगर आप लोग चाहें तो इसमें थोड़ी बहुत खाद डाल सकते हैं। वैसे ना के बराबर खाद में ये प्लांट अच्छे से चल जाता है, लेकिन जब मैं सभी प्लांट्स पे खाद देती हूँ साल में एक या दो बार, तो इस प्लांट को भी दे देती हूँ। इस समय फ्लावरिंग हो रही है, ये मौसम इसके लिए बेस्ट होता है फ्लावरिंग के लिए। और ये जो मेरा euphorbia milii है वो है मिनी, मतलब छोटी प्रजाति का प्लांट, तो आपको इसमें फ्लावर भी काफ़ी छोटे छोटे लग रहे होंगे। और जब बहुत ज़्यादा ना ही सर्दी होती है ना ही गर्मी होती है, एक तरीके से थोड़ा सा बसंत सा जो मौसम होता है वो इस प्लांट को बेहद ही पसंद है। और इसी समय पे ये फ्लावरिंग करता है। आप इसकी कटिंग लेकर आसानी से ग्रो कर सकते हैं। और जहाँ लोग के एरिया की मिट्टी चिकनी होती है, वहाँ पे आप इसको कम ही पानी दें और ये ज़रूर मिलाएँ। तो देखिए ये दो अडेनियम के प्लांट निकले हैं। मैंने यूँ ही बीज डाल दिए थे और निकल आए और ये नॉर्मल सी मिट्टी है जिसमें मैं आपको ये प्लांट दिखा रही हूँ, दो बेबी प्लांट है और इसी तरीके से ये देखिए कोलियस की कटिंग जो भी पिंचिंग करती हूँ ना मैं, ताकि उसकी जो टहनियाँ हैं काफ़ी बढ़ जाएँ तो एक हल्की सी पिंच करी हुई मैंने इसकी कटिंग लगा दी थी, फिर देखो कितनी अच्छी हो गई। तो आप लोग भी कोलियस की इस समय कटिंग लगा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी euphorbia milii के ऊपर थोड़ी सी जानकारी, अच्छी लगी हो तो लाइक करना, शेयर करना, कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। तो चलिए फिर से मिलते हैं नई टॉपिक नई जानकारी के साथ।